अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम और welcome back to my channel. आज मैं आप लोग के साथ banoffe pie की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। बहुत टेस्टी डेजर्ट है, दावतों पे बना सकते हैं आप, बच्चों के लिए बना सकते हैं, बहुत पसंद करते हैं लोग। तो उसके लिए मैंने एक पैन ले लिया है और पैन में मैंने डाल देना है एक कप की जितना चीनी और टू टेबल स्पून की जितना पानी इसके अंदर गया है। और उसके बाद गैस की फ्लेम को ऑन कर दी मैंने और इसको अब फ्लेम को बिल्कुल स्लो कर दिया है, ठीक है। धीरे धीरे डिज़ोल्व होने देंगे इसको। जितना धीमे आप डिज़ोल्व होने देंगे उतने अच्छे से आपका कैरेमलाइजेशन होगा। तो अभी हम लोग कैरेमल सॉस बना रहे हैं उसके लिए। तो देखिए धीरे धीरे शुगर डिज़ोल्व होने लगी। स्पून आपको ऐड नहीं करना है जब तक कि चीनी खुद से पिघल ना जाए। हल्का सा आप पैन स्टर कर सकते हैं, लेकिन स्पून आपको इस स्टेज पे डालना है जबकि ये थोड़ा सा लिक्विड ही हो जाए शुगर। तो देखिए इस तरीके से लिक्विड ही हो गया है। उसके बाद क्या करना है आपको, इसको जो है ना हल्का हल्का चला लिया मैंने और उसके बाद इस तरीके का जब कलर हो गया तो इसमें मैंने डाल दी टू टू टी स्पून के जितना बटर, ठीक है। दो चम्मच इसमें आपको बटर ऐड करना है और इसको डालने के बाद अच्छे से मिक्स करना है। जैसे ही आप बटर ऐड करोगे आप देखोगे बिल्कुल फोमी सा हो जाएगा, अच्छा सा एक पेस्ट बन जाएगी, आप देख सकते हैं। और इसका कलर भी हल्का सा चेंज हो गया है। तो बस इसके बाद मैंने इसमें डाल दिया एक कप क्रीम और मिल्क का मिक्सचर, मतलब आधा कप क्रीम ले ली मैंने और फ्रेश क्रीम और आधा कप ही दूध ले लिया। आप चाहें तो सिर्फ दूध में बना सकते हैं, बस दूध की क्वांटिटी थोड़ा कम करना चाहे कर सकते हैं। एक कप दूध ले लें, चाहे आधा आधा कप मिला के कर लें। तो ये देखिए डाल के जल्दी जल्दी चलाते जाना है। थोड़ा सा ये ऐसे लंपी हो जाएगा, पर उसे आप लगातार चलाते रहेंगे तो डिज़ोल्व होके इस तरीके से हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने मिक्स कर लिया और इसको थोड़ी देर सॉस को पकाएंगे और उसके बाद ये देखिए पक गई सॉस। उसके बाद अब फ्लेम को बंद कर देंगे, ठीक है। इसको इतना ही पकाना है। नेक्स्ट क्रीम विप कर रही हूँ। क्रीम विप करना मैं कई बार बताई हूँ। नॉन डेयरी व्हिपिंग क्रीम का इस्तेमाल मैंने किया है और मार्केट में बहुत इजीली मिल जाता है अभी ये। तो इसको विप करेंगे, जब क्रीम की क्वांटिटी डबल हो जाएगी तब तक इसको आपको विस्क करना है, ठीक है। तो क्रीम विप करने में कुछ भी नहीं है, जब ये डबल हो जाए तब तक के लिए इसको पकाना है। और यहाँ पे मैंने न्यूट्री चॉइस की जो है ब्रेड, सॉरी ब्रेड कह रही हूँ, डाइजेस्टिव बिस्किट ली है मैंने। ये वाली बिस्किट बहुत अच्छा इसका टेस्ट होता है, ओट्स वाली बिस्किट है। आप अपने पसंद की कोई भी क्रैकर्स या बिस्किट ले सकते हैं। इसको मिक्सर में मैंने पीस के इस तरीके से बारीक पाउडर कर लिया है। और अब ऑलमोस्ट सारी चीज़ें मेरी तैयार हैं। अब बस इस बटर में पिघला हुआ मक्खन डालना है। आप देख सकते हैं बिल्कुल पाउडर कर लिया मैंने बिस्किट को। तो अब इसके अंदर जाएगा दो से तीन टेबल स्पून के जितना पिघला हुआ मक्खन और इसको डालने के बाद अच्छे तरीके से इनको कर लेंगे मिक्स।
और इसको मिक्स कर लिया मैंने और ये देखें अब ये सेट होने लगा है इस तरीके से। तो बस अब इसको रख देते हैं साइड में। क्रीम भी हमारी विप हो चुकी है, आप देख सकते हैं। तो अब ब्रेड एक डिश लेंगे, कोई भी बर्तन जिसमें सर्व करना है, बिस्किट की एक लेयर बिछाएंगे और उसके ऊपर हम लोग डाल देंगे अपनी फ्रेश व्हिपिंग क्रीम। और व्हिपिंग क्रीम डालने के बाद इसको अच्छे तरीके से फैला के एक लेयर, दूसरी लेयर क्रीम की बना देंगे। एक लेयर बिस्किट की हो गई, दूसरी लेयर हो गई आपकी व्हिप क्रीम की, ठीक है। और व्हिपिंग क्रीम पे मैंने जो है ना कोई एसेंस वेसेंस नहीं डाला है, आप चाहें तो एसेंस डाल सकते हैं, मैंने कोई एसेंस नहीं डाला है। उसके बाद कैरेमल सॉस जो मैंने रेडी किया था, डेढ़ से दो चम्मच आपको ऐसे इसको इसमें गिराना है आपको, और इसको स्पून से हल्का सा उसके बाद फैला लेना है। आप उससे ज़्यादा भी डाल सकते हैं, तीन चम्मच भी डाल सकते हैं, जैसा आपको टेस्ट पसंद हो उसके हिसाब से। उसके बाद हम लोग इसमें banoffe pie बना रहे हैं, तो बनाना और टॉफ़ी का मिक्सचर है, तो जो टॉफ़ी का मिक्सचर और बनाने के मिक्सचर को banoffe pie कहते हैं। तो बनाना जाएगा, तो केला, ये एक केला को स्लाइस करके मैंने डाल दिया इसमें। फिर से बिस्किट डालेंगे और इसी प्रोसेस को रिपीट करते जाएंगे और आपका banoffe pie जो है वो लेयर में रेडी हो जाएगा। तो इस तरीके से देखिए बिस्किट फैला लिया मैंने, फिर से व्हिपिंग क्रीम डाल रही हूँ मैं इसके ऊपर, जो कि ये फाइनल लेयर होगी व्हिपिंग क्रीम की ये वाली। मैंने जो है एक टूथपिक के हेल्प से इसको फैला लिया और उसके बाद बिस्किट का पाउडर जो है वो बचा हुआ था वो मैंने साइड में डाल देना है। उसके बाद आपका टेस्टी यमी सा banoffe pie बनके तैयार हो गया है। बहुत बहुत टेस्टी लगता है ये खाने में और इसको आप लोग एक बार ट्राई करेंगे तब आप समझेंगे। और इसको मैंने जो बिस्किट का इस्तेमाल किया है उसको करके बनाएंगे तो ये और भी मज़े का लगेगा। आई होप आपको मेरे ये banoffe pie की recipe पसंद आई हो, तो आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Thank you so much for watching my video. अल्लाह हाफिज़।